जय हिंद, मैं अमन कुमार पांडे आप लोग को Bright Publication के यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि बहुत अच्छे होंगे, मस्त होंगे और आशा करता हूं कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। यदि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन भी प्रेस कर ले, ठीक है। तो चलिए आइए हम लोग आज चैप्टर नंबर नौ चैप्टर नंबर नौ बीजीय व्यंजक का आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं सभी क्वेश्चन को। बहुत ही आसान चैप्टर है, बहुत अच्छा चैप्टर है, समझ में आ जाएगा बिल्कुल। चलिए प्रश्नावली नौ पॉइंट वन है, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। तो आइए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट बोल रहा है कि जोड़िए, जो भी बीजीय व्यंजक दिया गया है इसको जोड़ना है, ठीक है। पहले इसके पहले हम लोग सॉल्व करें, इसके पहले हम बता देते हैं कि बीजीय व्यंजक में कैसे जोड़ा जाता है। तो जो एक जाति के होते हैं कि जो एक जैसे होते हैं उन्हीं को आपस में जोड़ा जाता है, अदरवाइज वो दूसरे अलग अलग होते हैं तो उनको जोड़ा नहीं जाता है, बल्कि वो प्लस के साथ वैसा ही रह जाते हैं। जैसे कि देख लीजिए कि यहाँ पर हम लिख देंगे टू एक्स और प्लस यहाँ पर थ्री एक्स, तो इसको हम लोग जोड़ सकते हैं। ये हो जाएगा टू और थ्री, फाइव एक्स हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यही एक क्वेश्चन आ जाएगा कि two x plus three y, तो ये नहीं जुटेगा। इसको यदि हम लोग लिखेंगे तो सेम टू सेम लिख देंगे two x plus three y, इसका आंसर यही हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये था कि जो एक जैसा रहते हैं उन्हीं को हम लोग जोड़ देंगे और अलग अलग रहेंगे तो उनको केवल हम लोग प्लस माइनस लिख देंगे, ठीक है। क्लियर है? चलिए जो समझाना चाहते थे वो समझ में आ गया। तो चलिए आइए हम लोग क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर एक है, क्वेश्चन नंबर एक है, ध्यान दीजिए कि ए नंबर बोल रहा है कि एक्स वाई और प्लस थ्री एक्स वाई। ध्यान दीजिए कि देखिए कि दोनों एक जैसा है कि नहीं, यहाँ पर कुछ नहीं है तो एक है ना, तो एक एक्स वाई और प्लस थ्री एक्स वाई, एक एक्स वाई प्लस तीन एक्स वाई कितना हो जाएगा टोटल, चार एक्स वाई हो जाएगा, ठीक है ना। अब इसको कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे तो वो देख लीजिए कि ये सॉल्व कैसे किए हैं, तो कॉमन ले लिए हैं, कॉमन इसमें एक्स वाई और इसमें भी एक्स वाई है तो कॉमन ले लिए एक्स वाई। तो कॉमन क्या चीज होती है, कॉमन वो चीज होती है कि जो दोनों में डिवाइड लग जाए, ऐसी संख्या जो दोनों पदों में डिवाइड लग जाए। तो यहाँ पर देख लीजिए कि दोनों पद में एक्स वाई है तो ये कॉमन ले लिए, तो इसमें से एक्स कॉमन बाहर आया एक्स वाई, तो यहाँ पर तीन बच गया, फिर प्लस इसमें से एक्स वाई बाहर आ कॉमन आ गया तो ये बच गया एक, तो तीन और एक कितना हो गया चार, तो क्या आ गया चार एक्स वाई। क्लियर है, समझ में आ गया? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे से आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर बी।
बी नंबर क्वेश्चन है कि x square plus three x plus two x plus नौ, ठीक है। तो पहले ही हम बता चुके हैं कि क्या करना है कि एक पद मतलब एक जैसा दिखाई दे, एक जाति का दिखाई दे, उसको हम लोग सॉल्व कर लें, ठीक है ना, उसको हम लोग जोड़ देते हैं। तो इसको लिख दीजिए एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर, यहाँ पर थ्री एक्स है और ये कोष्ठ हटा देंगे तो कुछ नहीं, सिंपल आ जाएगा टू एक्स प्लस नौ, कोष्ठ हटा दिए। चलिए अब सॉल्व कर लेंगे। एक्स स्क्वायर इनको देख लीजिए, ये हम लोग जोड़ सकते हैं, एक जाति के है तो एक्स कॉमन लेके टू प्लस थ्री तो ये हो जाएगा, और इंटू में एक्स और प्लस नौ। क्लियर है, यहाँ पर दोनों में से एक्स कॉमन हो गया, वो बाहर आ गया, ठीक है। हम लोग डायरेक्ट भी लिख सकते हैं three x plus two x कितना हो जाएगा फाइव एक्स। तो आंसर क्या आ जाएगा x square plus five x plus नौ, x square plus five x plus नौ। क्लियर है, समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। C number question number C है, सी नंबर क्वेश्चन है कि x square plus y square, हम पहले ही बोले थे फर्स्ट में ही कि जब एक जाति के मिलेंगे, एक जैसा मिलेंगे तभी उनको ऐड करना है, ठीक है। अदरवाइज वो अलग अलग मिलेंगे तो वो लोग अलग अलग रहेंगे, वो केवल लिख देंगे प्लस और माइनस के साथ जो चिन्ह रहेगा। तो ये देख लीजिए, ये अलग है और ये अलग है, एक जैसा नहीं है, तो इसका आंसर सेम आ जाएगा, x square plus y square लिख सकते हैं, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं y square plus x square, ठीक है। कोई इसमें परेशानी नहीं होगा, इसका आंसर ये हो जाएगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट आते हैं आगे D number, question number D है कि सात एक्स प्लस कोष्ट में माइनस आठ एक्स है। तो ये देख लीजिए कि जब कोष्ट हटाइएगा तो प्लस माइनस में यहाँ पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर हम लिख देंगे सात एक्स का सात एक्स, कोष्ट हटा देंगे तो प्लस और माइनस दोनों गुना हो जाएगा, तो प्लस माइनस गुना करने पर कितना आता है, प्लस माइनस माइनस हो जाता है, ठीक है, इन और एक्स आठ एक्स हो जाएगा। तो अभी इसको हम लोग घटा देंगे यदि तो ये आएगा माइनस एक्स आएगा आंसर, और नहीं तो सात एक्स माइनस आठ एक्स भी ये लिख सकते हैं। क्लियर है, समझ में आ गया? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक बात और कि यहाँ पर कुछ बच्चे कंफ्यूज होंगे प्लस माइनस में, तो हम उनको बता देते हैं, वो लिख देते हैं यहाँ पर, जिन बच्चे को कंफ्यूजन है वो लिख लेंगे और याद कर लेंगे, ठीक है। देखिए कि प्लस और गुना, प्लस गुना प्लस, यानी दोनों संख्या यदि प्लस में रहेगा और बीच में गुना रहेगा तो वो होगा प्लस में ही उसका आंसर आएगा, ठीक है। माइनस गुना माइनस, दोनों संख्याएं माइनस में रहेंगे तो गुना का चिन्ह जब गुना करेंगे तो उसका जो आएगा आंसर वो प्लस में आएगा, ठीक है। प्लस गुना माइनस, प्लस में है एक संख्या और दूसरी संख्या माइनस में है तो उनको हम लोग गुना करेंगे तो वो आंसर आएगा माइनस में, ठीक है।
वो संख्या किस में आएगा, माइनस में आएगा। और एक संख्या माइनस में रहे और दूसरी संख्या प्लस में रहे तो उसको गुना करेंगे तो वो माइनस में आएगा आंसर। क्लियर है, समझ में आया? हम समझाना ये चाहते हैं कि प्लस में दोनों संख्या प्लस में है और गुना करेंगे तो प्लस में आएगा आंसर, दोनों संख्याएं माइनस में है गुना करेंगे तो वो प्लस में आएगा। एक संख्या माइनस में और एक संख्या प्लस में है तो गुना करेंगे तो माइनस में आएगा। एक संख्या प्लस में है दूसरी संख्या माइनस में है तो गुना करेंगे तो माइनस में आएगा। ठीक है आंसर। चलिए तो ये आप लोग लिख लीजिए, याद कर लीजिए, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये चीज। चलिए आते हैं next E number, question number E है। ई नंबर क्वेश्चन है कि आठ ए प्लस क्वेश्चन में minus two B plus seven A plus two B. ठीक है, तो आइए देख लीजिए, सॉल्व करें, पहले क्वेश्चन को हटा दीजिए। तो सात ए जो एक जैसा है उसको एक बार लेते आइए, तो यहाँ पर आठ ए है तो आठ ए लिख दिए। अब यहाँ पर सेवन ए है तो प्लस में सेवन ए, ये प्लस के साथ आ गया, जो चिन्ह है वो चिन्ह के साथ आएगा, ठीक है ना। कभी भी हम इधर उधर कुछ भी करें, कोई भी इसको उठाकर यहाँ ले आए या इसको उठाकर वहां ले जाए, तो कभी भी उसके चिन्ह के साथ लेकर जाएंगे, ठीक है ना। अब यहाँ पर कोई चिन्ह नहीं है तो प्लस का चिन्ह है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर हम सेवन ए लिख दिए। अब देखते हैं यहाँ पर प्लस और माइनस, प्लस और माइनस क्या हो जाएगा, माइनस, तो माइनस टू बी यहाँ पर है और ये प्लस टू बी है, तो क्लियर है। तो प्लस टू बी और माइनस टू बी कट गया, क्लियर है। चलिए अब इसको जोड़ेंगे तो सात आठ गो ए और सात गो ए, तो कितना हो जाएगा, पंद्रह ए, पंद्रह ए आ जाएगा। मेरे जो हम बताए हैं उसके तरीके से डायरेक्ट जोड़ लीजिए, आठ गो ए और सात गो ए कितना ए हो जाएगा, पंद्रह गो ए हो जाएगा। और ये थोड़ा रूल से आते हैं तो ए कॉमन ले लीजिए, देख लीजिए दोनों में ए है तो ए कॉमन ले लिए बाहर, तो यहाँ पर बच जाएगा आठ और यहाँ पर बच जाएगा सात, बीच में प्लस, तो आठ सात पंद्रह और इंटू में एक्स, तो पंद्रह ए। क्लियर है, समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, F number, question number F. F number question बोल रहा है कि आठ एक्स प्लस यहाँ पर माइनस टू एक्स फिर प्लस और यहाँ पर माइनस छः एक्स, ये क्वेश्चन के अंदर होना चाहिए, ठीक है, छः एक्स, और इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो देख लीजिए, ध्यान दीजिए कि ये तो आठ एक्स पहले लिख दिए, ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा तो माइनस टू एक्स, और ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा तो माइनस छः एक्स। तो जब भी हम कॉमन लेंगे, कॉमन ले लिए, इसमें से डायरेक्ट कॉमन लिए, एक्स कॉमन ले लिए, ठीक है ना, देख लीजिए एक्स कॉमन ले सकते हैं, दो भी कॉमन ले सकते हैं, तो कोई बात नहीं, केवल एक्स कॉमन लीजिए, ठीक है। एक्स कॉमन लिए तो यहाँ पर बच गया आठ और यहाँ पर बच गया दो और यहाँ पर बच गया छः, तो क्या हो जाएगा आठ और माइनस ये हो जाएगा छः, आठ माइनस आठ इंटू एक्स, तो ये हो जाएगा आठ में से आठ गया जीरो, तो जीरो गुने एक्स बराबर क्या आ जाएगा जीरो, ठीक है, जीरो आंसर आ जाएगा। क्लियर है? आइए आगे देख लेते हैं सॉल्व किया होगा। चलिए यहाँ पर देख लीजिए कि आठ माइनस आठ इंटू एक्स, तो ये हो जाएगा जीरो गुना एक्स तो बराबर जीरो आएगा, ठीक है, जीरो गुना एक्स तो बराबर जीरो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, G number G number question है, जी नंबर क्वेश्चन है कि दो पॉइंट थ्री एक्स प्लस एक पॉइंट सात एक्स बराबर, तो इसको क्या करेंगे डायरेक्ट देख लीजिए कैसे इसको सॉल्व करेंगे। दोनों एक जैसे दिखाई दे रहे हैं, दोनों एक जाति के दिखाई दे रहे हैं, तो कॉमन ले लीजिए, क्या कॉमन हो जाएगा, तो एक्स दोनों में है तो एक्स कॉमन हो गया तो दो पॉइंट तीन प्लस एक पॉइंट सात, तीन को जोड़ेंगे तो चार हो जाएगा, इंटू में एक्स तो आ जाएगा चार एक्स। क्लियर है, समझ में आया, समझ में आएगा आ गया। दशमलव पर का जोड़ भी सिंपल होता है, सेम टू सेम वैसा ही जोड़ जोड़ा जाता है। जोड़ देते हैं, दिखा देते हैं कि यहाँ पर दो पॉइंट तीन और प्लस एक पॉइंट सात, तो इसको हम लोग जोड़ेंगे तो तीन और सात कितना हो जाएगा, जोड़ेंगे तो जीरो, दस होगा, तीन सात दस, तो दस का जीरो हासिल एक, तो दो और एक तीन होगा और एक हासिल जोड़ दीजिए तो चार, और यहाँ पर पॉइंट है तो पॉइंट दे दीजिए, तो चार पॉइंट जीरो यानी चार, तो चार एक आ गया आंसर। क्लियर है, समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है H number, question number H, H number है कि दो बटा तीन एक्स प्लस वन बटा तीन एक्स और प्लस माइनस एक्स। तो पहले क्या कीजिए कि इसमें देख लीजिए कि क्या चीज है ऐसा कि जो हम लोग कॉमन ले सकते हैं। पहले तो देख लीजिए आप लोग कि तीनों एक ही जाति के दिखाई दे रहे हैं, तीन तीनों में जो चर राशि है जो समान है एक्स है, ठीक है। तो इसमें से हम लोग चर राशि को कॉमन ले सकते हैं। तो क्या है वो, इसमें एक्स है, इसमें एक्स है, इसमें एक्स है, तो एक्स को बाहर ले लिए तो इसमें से एक्स बाहर चला गया तो क्या बच गया दो बटा तीन, प्लस का चिन्ह प्लस, इसमें से एक्स बाहर गया तो एक बटा तीन। अब यहाँ पर देख लीजिए प्लस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। यहाँ पर एक वो एक्स है तो एक्स बाहर चला गया तो इंटू में एक्स बच गया। क्लियर है। चलिए तो अब बच जाएगा यहाँ पर क्या, तीन लघुत्तम ले लीजिए बाटा में एक डालकर, तो तीन लघुत्तम ले लीजिए, तीन से तीन कट गया तो दो और यहाँ पर एक, तो यहाँ पर तीन हो जाएगा, यहाँ पर बाई मिस्टेक तीन हो जाएगा, ठीक है, तीन हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है।
क्लियर है, वहां पर हो जाएगा तीन, तो तीन हो जाएगा तो ये गलत आएगा। यहाँ पर देख लीजिए कि तीन हो जाएगा तो दो और प्लस वन तो तीन माइनस तीन बटा में तीन तो इंटू में एक्स, तो क्या आएगा आंसर, तीन में से तीन गया तो जीरो बटा तीन गुना एक्स, तो बराबर में आ जाएगा जीरो। ठीक है, जीरो आएगा आंसर इसका, ये आंसर नहीं आएगा, जीरो आएगा। ठीक है, जीरो आएगा। क्लियर है, समझ में आ गया, समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। दो नंबर दो नंबर क्वेश्चन है कि पहले व्यंजक में से दूसरे को घटाएं। पहले व्यंजक में से दूसरे व्यंजक को घटाना है, यानी जो पहला व्यंजक है उसमें से दूसरे व्यंजक को घटा देना है। ठीक है, इसको भी हम लोग घटाएंगे तो सेम पद, मतलब कि सेम जाति सेम अक्षर रहेगा, मतलब कि उसका जो इंग्लिश वाला अक्षर है, जो अचर राशि है वो सेम रहेगा, तभी उसको हम लोग घटाएंगे। ठीक है ना, नहीं तो दूसरा रहेगा, यदि अलग अलग रहेगा तो उसको हम लोग माइनस के चिन्ह के साथ या प्लस के चिन्ह के साथ हम लोग लिख देंगे। ठीक है, अब बोल रहा है कि पहले व्यंजक में से दूसरे व्यंजक को घटाइए, तो पहला व्यंजक ये है, तो पहले व्यंजक क्या है बाईस एक्स, दूसरे व्यंजक को घटाइए तो माइनस दस एक्स। ठीक है, ऐसे हम लोग लिखेंगे। ठीक है ना, बाईस एक्स माइनस दस एक्स घटाएंगे तो कितना आ जाएगा बारह एक्स। ठीक है, बारह एक्स आएगा आंसर, या कॉमन लेकर भी हम लोग बनाएंगे। चलिए आगे हम लोग क्वेश्चन पर आते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर एक, क्वेश्चन नंबर एक पर आते हैं। देख लीजिए सेम टू सेम बाईस एक्स माइनस दस एक्स लिख सकते हैं। बाईस में से दस को घटाना है तो लिख दिए। तो जब हम एक्स कॉमन ले लेते हैं तो यहाँ पर बाईस बच गया और यहाँ पर दस बच गया, तो क्या हो जाएगा बाईस में से दस गया तो बारह इंटू एक्स, तो बारह एक्स। क्लियर है, समझ में आ गया। चलिए उसी तरह से बी नंबर क्वेश्चन है कि सत्रह एक्स वाई माइनस उन्नीस एक्स वाई, तो इसमें से भी एक्स वाई हम लोग कॉमन ले सकते हैं, दोनों एक एक जैसा दिखाई दे रहा है। तो एक्स वाई बाहर चला गया तो ये बच गया सत्रह और ये बच गया माइनस उन्नीस, तो सत्रह में से उन्नीस नहीं घटता है, घटता है, ठीक है ना, घटता है लेकिन माइनस का चिन्ह लग जाता है। ठीक है, बड़ी संख्या में से छोटी संख्या घटेंगे तो वो सिंपल आएगा प्लस के चिन्ह के साथ, लेकिन छोटी संख्या से बड़ी संख्या घटेंगे तो वो घटेंगे लेकिन माइनस के चिन्ह के साथ घट जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर पहले छोटी संख्या है और घटाना है उससे बड़ी संख्या को, तो ये माइनस के चिन्ह के साथ आ जाएंगे तो माइनस टू एक्स वाई हो जाएंगे। क्लियर है, क्लियर है। चलिए सी नंबर क्वेश्चन है कि ए स्क्वायर प्लस वन और उसमें से घटाना है टू ए को, ठीक है। A square plus one minus two a घटाना है। तो हम पहले ही बताए थे, हर बार बोल रहे हैं बाबू कि एक जैसा रहेगा तभी घटेगा, नहीं तो वो चिन्ह के साथ सेम टू सेम लिखा जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग सेम टू सेम देखिए, एक जैसा कोई नहीं दिखाई दे रहा है, ये एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर प्लस वन है और ये माइनस में टू है, तो ये सेम टू सेम लिख दीजिए। यहाँ पर केवल अलग अलग लिख दिया गया है, ये टू ए को इधर लेते आएंगे तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। आप लिख सकते हैं इसको a square plus one minus two a या a square minus two a plus one, ठीक है ना। माइनस के उसके चिन्ह के साथ हम लोग लिख देंगे, इधर उधर कुछ भी लिख सकते हैं। क्लियर है। इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं कि one plus a square minus two a, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि minus two a plus one plus a square, ठीक है। तो हम लोग इधर उधर लिख सकते हैं उनके चिन्ह के साथ में, ठीक है ना। क्लियर है, समझ में आ गया जो समझाना चाहते थे। चलिए डी नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। डी नंबर क्वेश्चन है कि माइनस सॉरी आठ एक्स माइनस और क्वेश्चन में माइनस आठ एक्स है। तो यहां पर देख लीजिए कि हमको घटाना क्या है, आठ एक्स में से माइनस आठ एक्स को घटाना है। तो ये यदि हम घटाएंगे तो यहां पर देख लीजिए कि ये माइनस और माइनस क्या हो जाता है, प्लस। माइनस और माइनस गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, प्लस में आ जाएगा। तो आठ एक्स और ये प्लस में आठ एक्स तो कितना हो जाएगा, सोलह एक्स। क्लियर है, समझ में आ गया। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है E number. E number question बोल रहा है कि सात एक्स वाई में से सात एक्स वाई घटा दीजिएगा तो कितना एक्स वाई बचेगा। आप लोग खुद बताइए कि सात गो एक्स वाई में से सात गो एक्स वाई को घटा देते हैं तो कितना बचेगा, जीरो। यदि मान लीजिए कि आपके पास पांच रुपया है और उसमें से पांच रुपया के आप लोग कुछ खरीद लिए या किसी को दे दिए तो आपके पास कितना रुपया बचेगा, जीरो रुपया, क्योंकि वो पांच रुपया तो किसी को दे दिए। वही बात है कि जब यहाँ पर सात एक्स वाई में से और सात एक्स वाई घटा दिए तो जीरो बचेगा, यहाँ पर जीरो, ठीक है ना। देख लीजिए ये एक्स वाई ऐसे हम लोग सॉल्व करें तो एक्स वाई कॉमन ले लेंगे तो सात में से सात गया तो क्या बच गया, जीरो, और गुना में एक्स वाई। तो जीरो में किसी भी संख्या से गुना करेंगे, एक बात याद रख लीजिए कि शून्य में दुनिया के किसी भी संख्या से गुना करेंगे तो आंसर शून्य आएगा। जीरो में किसी भी संख्या से गुना करेंगे, किसी भी चीज से गुना करेंगे तो वो शून्य आएगा आंसर, ठीक है। क्लियर है, जो बोल रहे हैं वो ध्यान से सुनिए कि जीरो में किसी भी संख्या से गुना करेंगे तो आंसर शून्य आएगा, ठीक है। चलिए एफ नंबर क्वेश्चन पर आते हैं।
एफ नंबर क्वेश्चन है कि सात पॉइंट तीन और माइनस यहाँ पर एक्स होगा सात पॉइंट तीन एक्स माइनस एक पॉइंट तीन एक्स। तो यहाँ पर सिंपल एक जैसा है तो क्या करेंगे, एक्स कॉमन ले लिए तो एक्स बाहर कॉमन आ गया, तो अब क्या बच जाएगा यहाँ पर सात पॉइंट तीन और माइनस एक पॉइंट तीन। तो इसको हम लोग घटा देते हैं कि सात पॉइंट तीन माइनस एक पॉइंट तीन, तो तीन में से तीन गया जीरो और पॉइंट यहाँ पर, तो सात में से छः गया, सात में से वन गया छः, तो छः पॉइंट जीरो इंटू एक्स तो छः एक्स। क्लियर है, क्लियर है, समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। G number, G number question है, जी नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि माइनस छः x plus y plus four z minus आठ और इसमें से घटाना है इतना को, ठीक है, इतना को घटाना है, ठीक है, माइनस छः x plus y plus four z minus आठ, उसको इतना में से घटा देना है, इतना को घटाना है इस पद से, तो घटाना है तो यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगा देंगे और इन सब लोगों को कोष्ठ में कैद कर देंगे, ठीक है। चलिए अब देखते हैं बाबू कि जब यहां से हम कोष्ठ हटाएंगे, जब यहां पर कोष्ठ हटाएंगे तो कोष्ठ के पहले क्या है, माइनस का चिन्ह है, तो जब हम कोष्ठ हटाएंगे तो माइनस में सभी पद से गुना करेंगे। फिर से समझिए कि जब कोष्ठ हटाएंगे तो इस माइनस से सभी पदों में गुना करेंगे, ठीक है ना। आइए करके देखते हैं। यहाँ पर बच गया माइनस छह एक्स प्लस वाई, ये लिख देंगे प्लस फोर जेड माइनस आठ, ये यहाँ तक हम सेम टू सेम उतार दिए हैं। चलिए अब यहाँ से हम कोष्ठ हटाएंगे तो ये अब गुना करना स्टार्ट कीजिए, ये माइनस और ये माइनस, तो माइनस माइनस क्या होगा, प्लस, तो प्लस टू एक्स। क्लियर है। ये देखिए प्लस में और ये माइनस में, तो प्लस माइनस गुना कीजिए तो माइनस एक्स, ये माइनस और ये माइनस तो माइनस माइनस प्लस, तो प्लस पांच जेड, ये माइनस और ये प्लस, तो प्लस और माइनस घटा दिए गुना कीजिएगा तो माइनस आठ। क्लियर है, समझ में आया। अब देखिए कि जो एक जैसा है, जो अब देखिए कि जो एक जैसा है, एक जाति के है, उनको पास में लाकर घटा दीजिए, जोड़ दीजिए, जो कटेगा उसको कटा दीजिए, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर माइनस छह एक्स लिख दिए। अब एक्स वाले को ढूंढिए तो एक्स वाले यहाँ पर है, तो जो उनका चिन्ह है उनके साथ लेकर आइए, तो माइनस एक्स, ये प्लस है तो प्लस वाई लिख दीजिए। अब वाई वाले को ढूंढिए, यहाँ पर है, इनके चिन्ह के साथ लेकर आइए तो प्लस टू वाई। अब देखिए यहाँ पर फोर जेड लिख दीजिए, जेड वाले को ढूंढिए, यहाँ पर है, प्लस के साथ है तो प्लस फाइव जेड, ठीक है। अब बच गए यहाँ पर क्या, माइनस आठ। अब यहाँ पर ये बच गए माइनस आठ, इनको लिख दिए। अब जो जोड़ रहा है, जो जुट रहा है उसको जोड़ दीजिए, जो घट रहा है उसको घटा दीजिए, जो कट रहा है उसको कटा दीजिए।
ये देखिए कि माइनस छः एक्स और माइनस एक्स क्या हो जाएंगे, माइनस सात एक्स हो जाएंगे। क्लियर है, तो माइनस सात एक्स और यहाँ पर प्लस का चिन्ह दे दीजिए, y और प्लस टू वाई कितना हो जाएगा, एक गो y और दो गो y जोड़ दीजिएगा तो कितना y हो जाएगा, तीन गो y। ठीक है, प्लस चार जेड और प्लस पांच जेड, इन दोनों को जोड़ दीजिए तो कितना आंसर आ जाएगा, चार गो जेड और पांच गो जेड जोड़िए आपस में नौ जेड माइनस, ये देख लीजिए कि इनको जब सॉल्व कीजिएगा तो माइनस आठ और माइनस आठ दोनों आपस में जुड़ जाएगा, बच जाएगा माइनस सोलह। अब फिर से यहाँ पर बच्चे कंफ्यूज हो रहे होंगे कि सर ये भी माइनस में और ये भी माइनस में, लेकिन जुटा क्यों? तो हम बता देते हैं कि जब दोनों संख्या माइनस में रहती है, जब दोनों संख्या माइनस में रहेगी तो उसको हम लोग जोड़ देते हैं, वो जुट जाते हैं, लेकिन माइनस का चिन्ह लग जाता है। ठीक है, दोनों संख्याएं माइनस में रहे तो वो जुट जाते हैं, जुट जाएंगे लेकिन माइनस का चिन्ह लग जाएंगे। इसको हम लोग आप समझा देते हैं कि मान लीजिए कि आप किसी से पांच रुपया कर्जा लिए हैं, ऋण में है, माइनस का मतलब ऋण होता है, कर्जे कर्ज का मतलब भी ऋण होता है। तो आप मान लीजिए कि पांच रुपया अपने एक फ्रेंड से कर्ज लिए हैं और पांच रुपया अपने बड़े भाई से कर्ज लिए हैं, तो आप टोटल कर्ज कितने लिए, आप टोटल कर्ज कितने लिए, दस रुपया लिए ना, दस रुपये, यानी दस रुपया आप माइनस में है। कैसे? तो पांच रुपया माइनस में है अपने फ्रेंड से और पांच रुपया माइनस में है अपने बड़े भैया से। तो जब टोटल, जब आप बोल आपसे पूछा गया कि आप टोटल कितने माइनस में हैं, तो आपने क्या किया कि दोनों को जोड़ दिए और माइनस लगा दिए, यानी दस रुपया हम माइनस में है, दस रुपया ऋण में है। तो वही बात है कि आठ रुपया ये पहले से ही ऋण में है और आठ रुपया फिर ऋण में आ गया, आठ रुपया पहले से ही कर्ज में लिया था और आठ रुपया फिर कर्ज ले लिया, तो ये टोटल रुपया कितना कर्ज ले लिया, तो सोलह रुपया ले लिया, तो यानी सोलह रुपया ये माइनस में आ गया। क्लियर है, सोलह रुपया ये कर्ज में आ गया। क्लियर है, समझ में आ गया कि माइनस कैसे हो जाता है। चलिए एच नंबर क्वेश्चन पर आते हैं। एच नंबर क्वेश्चन है, एच नंबर क्वेश्चन है कि x बटा टू माइनस एक्स बटा चार माइनस एक्स बटा तीन। अब यहां पर देख लीजिए कि सभी प्रजाति एक जैसे हैं, सब एक जैसा है, तीनों पद एक जैसे दिखाई दे रहे हैं, तो इसमें से x common ले लीजिए, तो x जब बाहर आ जाएगा तो यहाँ पर बच जाएगा एक बटा दो माइनस एक बटा चार माइनस एक बटा तीन। सिंपल है, x common ले लीजिए, इसको बाटा पर जोड़ कर दीजिए, तो दो चार और तीन का जब एल सी एम लीजिएगा तो यहाँ पर दो दो से देख लीजिए तो दो एकम दो, दो दूनी चार और यहाँ पर तीन, ये नहीं कटेगा। अब देख लीजिए कि फिर किसी भी संख्या से ये कटेगा नहीं, एल सी एम में एल सी एम जब हम निकालेंगे, जब लघुत्तम निकालेंगे तो उसमें से देखेंगे कि ये जो पद है ना अंदर, इसमें से कम से कम किसी भी संख्या से कम से कम दो संख्याएं कटनी चाहिए, दो पद कटनी चाहिए। जैसे कि हम दो से यहाँ पर कटाए हैं तो एक संख्या ये कट रहा था और एक संख्या ये कट रहा था, तो इसलिए हम दो से कम से कम दो कटना चाहिए, तो हम दो से कटा दिए। अब देखिए कि ये किसी भी संख्या से नहीं कटेगा तो आप गुना कर दीजिए, दो गुना एक गुना दो गुना तीन, तो दो एकम दो, दो दूनी के चार, चार तिहाई बारह, तो बारह एल सी एम आ गया। तो बारह जब आ गया तो इसको भाग दीजिए तो दो छह का बारह, तो छह बार में तो छह से इसमें गुना कर दीजिए तो छह एकम छह हो गया, माइनस का चिन्ह लगा दीजिए। इसमें इसमें भाग दीजिए तो चार तिहाई बारह, तीन बार में तो तीन से इसमें गुना कर दीजिए तो तीन हो गया, माइनस का चिन्ह लगा दीजिए। यहाँ पर भी इसको कटाइए तो चार तिहाई बारह, तो चार बार में तो चार एकम चार, तो यहाँ पर चार हो गया। तो छः और माइनस सात और बटा में बारह, तो यहाँ पर एक्स और माइनस वन बटा में बारह, तो एक्स माइनस एक्स बटा में बारह आ गया आंसर। क्लियर है, समझ में आ गया? उम्मीद करता हूँ कि बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए अब नेक्स्ट आते हैं तीन नंबर क्वेश्चन। तीन नंबर क्वेश्चन है कि सरल कीजिए। सरल कीजिए मतलब आसान कीजिए। आसान मतलब कि जो भी यहाँ पर दिया गया है उसको प्लस माइनस गुना भागा जो भी दिया है उसको सॉल्व कीजिए, ठीक है। उसको आगे हम लोग को जो भी खिचड़ी मिल रहा है उसको सॉल्व करना है। तो देख लीजिए यहाँ पर कुछ भी दिया हुआ है पद में, तो इस पद को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। तो देख लीजिए बाबू, हम बता रहे हैं कि पहले जो भी पद है एक जैसे पद वाले लोग को एक पास कर लीजिए, अपने पास लेते आइए, ठीक है, और उसके बाद सॉल्व कीजिए। तो चलिए आइए देखते हैं, क्वेश्चन पर आते हैं। तीन नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर देख लीजिए, तीन नंबर क्वेश्चन है कि two x minus three y minus सात x plus two x minus y plus two. तो इसको क्या कीजिए, एक जैसे वाले लोग को एक पद लेते आइए, एक पद वाले लोग को एक पास टू एक्स, यहाँ पर है प्लस टू एक्स, ठीक है, ये माइनस थ्री वाई, तो यहाँ पर माइनस है, एक मिनट, प्लस टू एक्स और ये है ना माइनस में एक्स है तो माइनस सात एक्स और ये माइनस थ्री वाई और ये भी माइनस वाई और प्लस टू। अब इसको सॉल्व कर लीजिए तो दो दूनी का चार, दो दो जोड़िएगा तो चार एक्स और माइनस सात एक्स और माइनस ये कर दीजिएगा तो दोनों माइनस में आ जाएगा, जुड़ जाएगा तो माइनस चार वाई प्लस टू। यहाँ तक समझ में आ गया। तो चलिए सात और चार घटाइए तो कितना हो जाएगा, माइनस थ्री एक्स माइनस चार वाई प्लस टू आंसर आ गया। बस अब आगे सॉल्व नहीं होगा। क्लियर है, माइनस थ्री एक्स माइनस चार वाई प्लस टू, क्लियर है, समझ में आ गया। चलिए आइए आगे देखते हैं, इसमें जो सॉल्व किया है उसको देख लेते हैं।
चलिए सेम टू सेम वैसे ही सॉल्व किया गया है, माइनस थ्री एक्स माइनस चार वाई प्लस टू आ गया आंसर। चलिए नेक्स्ट आते हैं बी नंबर क्वेश्चन पे। Question number B, B number question बोल रहा है कि five y cube minus three y square plus two y minus one plus two y square plus six y minus five. तो इसको क्या कीजिए कि जो एक पद जो एक जैसा दिखाई दे रहा है उसको तुरंत अपने पास लेकर आइए। तो ये फाइव वाई क्यू लिख दिए, पांच वाई क्यू, अब वाई क्यू वाला अब नहीं दिखाई दे रहा है तो छोड़ दीजिए, इसको लिखिए माइनस थ्री वाई स्क्वायर, तो वाई स्क्वायर वाला ढूंढिए तो यहाँ पर मिल गया, तो यहाँ पर क्या लिख दीजिए, प्लस के साथ आएगा तो प्लस टू वाई स्क्वायर। अब इसको लिखिए प्लस टू वाई, अब वाई वाले ढूंढिए तो यहाँ पर मिल गया तो प्लस सिक्स वाई ये हो गया। तो यहाँ पर माइनस पाँच ये है तो और ये माइनस वन यहाँ पर छूट गया तो माइनस वन लिख दीजिए, ठीक है। चलिए तो पांच y cube minus y square minus y square plus आठ वाई प्लस प्लस आठ वाई और माइनस छः। क्लियर है आंसर? आंसर क्लियर है कि पांच वाई क्यू और इन दोनों को सॉल्व कीजिएगा तो ये माइनस में और ये प्लस में है तो माइनस वाई स्क्वायर प्लस छः और दो आठ वाई और माइनस पाँच और माइनस वन तो माइनस छः। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, C number. C number question है, सी नंबर क्वेश्चन है कि छः a minus three b plus c minus छः a plus three b plus c plus c, ठीक है, इसको हम लोग को सॉल्व करना है, ठीक है, ये नहीं होगा। चलिए आइए तो हम इसको सॉल्व करते हैं। तो जो है एक पास में लाइए, तो छः ए यहाँ पर दिखाई दे रहा है, अब ये वाला ढूंढिए तो यहाँ पर है तो माइनस में, तो माइनस छः ए लिख लिख दीजिए। थ्री बी माइनस में है, थ्री बी ये प्लस में है तो प्लस में थ्री बी। चलिए और बी वाला नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है, यहाँ पर प्लस सी है तो प्लस सी लिख दिए, और यहाँ पर प्लस सेवन सी है तो प्लस सेवन सी, और ये सी को छोड़ दिया गया है तो यहाँ पर प्लस सी लिख दीजिए, ठीक है, प्लस सी छूट गया है। चलिए ये देखिए कि ये प्लस और माइनस कट गया, ये भी माइनस और प्लस कट गया, अब बच गया सात गो सी और ये एक गो और ये एक गो, तो सात एक आठ और एक नौ सी हो जाएगा, यहाँ पर नाइन सी आ जाएगा आंसर, नाइन सी। क्लियर है, क्या आ जाएगा आंसर, नाइन सी। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, D number, question number D. Question number D है, डी नंबर है कि आठ एक्स स्क्वायर प्लस पांच x y plus three y square plus three x square plus two x y minus छः वाई स्क्वायर। तो जो एक जैसा है उसको फिर वही काम कीजिए, तुरंत अपने पास लेकर आइए। तो आठ एक्स स्क्वायर यहाँ पर लिख दिए, अब एक्स स्क्वायर वाला यहाँ पर दिखाई दे रहा है, तो प्लस में है तो प्लस थ्री एक्स स्क्वायर। अब इसको लिख दीजिए वाई स्क्वायर लिखिए, चलिए तो three y square y square, तो ये माइनस में है तो माइनस छः वाई स्क्वायर, क्लियर है। चलिए अब आते हैं कि प्लस फाइव एक्स वाई, यहाँ पर एक्स वाई है तो प्लस टू एक्स वाई, तो अब सॉल्व कीजिएगा तो आठ गो एक्स स्क्वायर और प्लस तीन गो एक्स स्क्वायर, कि, कितना एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तो आठ तीन ग्यारह, ग्यारह गो एक्स स्क्वायर। फिर यहाँ पर देखिए कि थ्री वाई स्क्वायर है और ये छः वाई स्क्वायर है, तो ये प्लस में है और ये माइनस में है, तो प्लस माइनस घट जाएगा, लेकिन ये माइनस की संख्या बड़ी संख्या के साथ है तो इसलिए माइनस का चिन्ह लग जाएगा, ठीक है। तो माइनस थ्री वाई स्क्वायर हो जाएगा और प्लस सात एक्स वाई हो जाएगा, पांच एक्स वाई और प्लस टू एक्स वाई, तो प्लस सात एक्स वाई। यहां तक क्लियर है, समझ में आ गया? उम्मीद करता हूं कि यहां तक सभी स्टूडेंट को ऑल क्वेश्चन क्लियर होगा। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार है, यदि किसी त्रिभुज की भुजा x plus one और x plus two एवं x plus three है तो इसकी परिमिति क्या होगी। ठीक है, देख लीजिए कि त्रिभुज है, मान लीजिए कि ये कोई त्रिभुज है, ये कोई त्रिभुज है ए बी सी, ये है मान लीजिए x plus one और ये है x plus two और इस भुजा की लंबाई है x plus three. तो ये पूछा है कि परिमिति क्या होती है। ठीक है, तो हम बताते हैं, पहले परिमिति आप लोग को समझा देते हैं कि परिमिति और परिधि और परिमाप तीनों एक ही चीज होता है। परिमिति, परिधि और परिमाप तीनों एक ही चीज होता है। तो ये चीज आप लोग से पूछ रहा है कि परिमिति क्या होती है, तो देख लीजिए हम बता रहे हैं कि इसकी जो तीनों ये जो किनारे किनारे ये है ना, भुजा की ये जो लंबाई है यही परिमिति है, ये परिमिति है इसका। समझ में आ गया? उसकी सभी भुजाओं की लंबाई का क्षेत्रफल ये परिमिति है। ठीक है, तो परिमिति मतलब उसके किनारे की जितनी भी लंबाई है वो परिमिति होती है। ठीक है, और क्षेत्रफल होता है कि ये जितना क्षेत्रफल कवर किया है। ठीक है ना, और परिमिति ये किनारे की लंबाई इसकी कितनी है, ये परिमिति होती है। तो यहाँ पर एक फॉर्मूला है कि त्रिभुज की परिमिति बराबर क्या होती है, तो भुजाओं का योग होता है, सभी भुजाओं का योग, सभी भुजाओं का योग। तो त्रिभुज के कितने भुजा होते हैं, तीन भुजा होते हैं, तो तीनों भुजाओं का योग कर दीजिए। तो तीनों भुजा दिया हुआ है तो जोड़ दीजिए, तो x plus one plus x plus two और प्लस एक्स प्लस थ्री, तो जोड़ दीजिए तो एक गो एक्स और एक गो एक्स, दो गो एक्स और एक गो एक्स, तो तीन गो एक्स प्लस एक और दो तीन, तीन तीन छः, तो थ्री एक्स प्लस छः, थ्री एक्स प्लस छः आ जाएगा आंसर, थ्री एक्स प्लस छः आएगा आंसर, थ्री एक्स प्लस छः। इनमें से चाहेंगे तो हम लोग तीन कॉमन भी ले सकते हैं और नहीं तो इतना भी आंसर आएगा, ठीक है, इतना भी सही हो जाएगा। और तीन कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर एक्स बच जाएगा और प्लस में टू बच जाएगा, ये आंसर होगा कॉमन लेकर, ठीक है ना। तो ये हम लोग का आंसर हो गया। क्लियर है, समझ में आ गया, समझ में आ गया। चलिए यहाँ पर जो बुक में समझाया है वो समझा देते हैं कि भुजाओं भुजाओं का योग, यानी भुजा कौन कौन है, ए बी और सी, ठीक है। यहाँ पर हम लोग कुछ भी मान सकते हैं भुजा, P Q R S T V, ठीक है ना, कुछ भी मान सकते हैं। तो ए बराबर क्या दिया हुआ है, ए बराबर यहाँ पर बराबर होगा, ए बराबर एक्स प्लस वन, बी बराबर एक्स प्लस टू और सी बराबर एक्स प्लस थ्री। तो तीनों को जोड़ दीजिए तो आ जाएगा इतना आंसर। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, पांच नंबर। पांच नंबर क्वेश्चन बोल रहा है, पांच नंबर क्वेश्चन है, यदि किसी वर्ग की एक भुजा x minus सात है तो उसकी परिमिति ज्ञात कीजिए, ठीक है। वर्ग की भुजा, तो वर्ग क्या चीज होता है हम बता देते हैं। ये देखिए कि वर्ग वो ऐसा चीज होता है कि वर्ग ऐसी चार भुजाओं से घिरी हुई एक बंद आकृति होती है, चार भुजाओं से घिरी हुई एक बंद आकृति जो जिनकी चारों भुजाएं आपस में बराबर होती है, चारों भुजा आपस में बराबर होती है। जैसे ये मान लीजिए कि ये है x minus सात, तो ये भी भुजा हो जाएगा x minus सात, और ये भी भुजा हो जाएगा x minus सात, और ये भी भुजा हो जाएगा x minus सात। क्लियर है, समझ में आ गया कि वर्ग की चारों भुजाएं आपस में बराबर होती है। जितनी लंबाई इस भुजा की होगी उतनी लंबाई इस भुजा की होगी, उतना ही लंबाई इस भुजा की होगी, उतना ही लंबाई इस भुजा की होगी, ठीक है। अब पूछ रहा है कि वर्ग की परिमिति, बार बार बोल रहे हैं कि परिमिति, परिधि और परिमाप, ठीक है, ये तीनों एक ही नाम है, ठीक है ना। परिमिति, परिधि और परिमाप तीनों एक ही नाम है, ठीक है, उसे गड़बड़ाना नहीं है। कहीं परिधि बोल दिया तो सेम बात है, परिमाप भी पूछ दिया तो सेम बात है, और परिमिति पूछ दिया तो सेम बात है, ठीक है। तो वर्ग की परिमिति बराबर फॉर्मूला होता है चार गुने भुजा, चार गुने भुजा। तो चार गुने भुजा, तो यहाँ पर हमको भुजा दिया हुआ है तो भुजा में चार से गुना कर दीजिए, तो चार और गुने एक माइनस सात, भुजा कितना है एक्स माइनस सात है, तो अब गुना कीजिए तो चार एक्स माइनस सात चौक अट्ठाईस। क्लियर है, समझ में आ गया ये आंसर कैसे आ गया। यहाँ पर हम गुना करेंगे तो चार गुने एक्स और इसमें गुना करेंगे तो प्लस माइनस माइनस सात चौक अट्ठाईस। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, छह नंबर।
छह नंबर क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए। छह नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि रहीम की उम्र x plus छह वर्ष है और महेश की उम्र y वर्ष है, ठीक है, y वर्ष है, तो दोनों की दोनों की उम्र का योग और अंतर क्या होगा। ठीक है, यदि मान लीजिए कि आपका कोई भी, मान लीजिए कि आप ही का आप ही का आपका उम्र आठ वर्ष है और आपके फ्रेंड का उम्र छः वर्ष है या सात वर्ष है। चलिए मान लीजिए कि आपका उम्र आठ वर्ष है और आपके फ्रेंड का उम्र सात वर्ष है, तो दोनों का योग कितना होगा, तो दोनों को जोड़ दीजिए, तो आठ प्लस सात जोड़ दीजिएगा ना, कितना आएगा, पंद्रह आएगा। ठीक है, पंद्रह होगा। और यदि अंतर पूछ रहा है तो आठ माइनस सात कर दीजिएगा तो कितना आ जाएगा आंसर, एक हो जाएगा। क्लियर है। तो उसी तरह से यहां पर भी पूछ रहा है कि रहीम की उम्र x plus छह वर्ष है और महेश की उम्र y वर्ष है, तो दोनों की उम्र का योग ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देख लीजिए कि पहले लिख दिया है कि रहीम का उम्र कितना है, x plus छह होगा, x minus छह नहीं, x plus छह होगा। ठीक है, उसके बाद है कि महेश की उम्र महेश की उम्र y वर्ष है, तो y वर्ष है महेश का उम्र, तो उम्र का योग करेंगे तो x plus छह और प्लस y, तो क्या आ जाएगा आंसर, इतना ही हो जाएगा, x plus छह प्लस y, या इसको लिख सकते हैं x plus Y plus छह। ये क्या हो गया, दोनों के उम्र का योग हो गया। अब दोनों की उम्र का अंतर निकालेंगे तो x plus छह माइनस y, x plus छह माइनस वाई हो जाएगा, x plus छह माइनस वाई हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है, यहाँ पर छह होगा, x plus छह माइनस वाई हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, सात नंबर क्वेश्चन नंबर सात है। सात नंबर क्वेश्चन है कि किसी आयत की दो आसन्न भुजाएं क्रमशः x square plus two x plus one एवं x square minus two x plus one है, तो आयत की परिमिति क्या होगी। आयत की परिमिति क्या होगी। पहले बात आता है कि आयत क्या चीज है, आयत को समझ लेते हैं। ठीक है, आयत एक ऐसा चतुर्भुज है, चार भुजाओं से घिरी हुई एक बंद आकृति है आयत, जिसके आमने सामने की भुजा जो लंबाई होती है, जो भुजा होती है वो सेम होती है। ठीक है, जैसे मान लीजिए कि ये है, ये देख लीजिए, इस भुजा की बराबर की लंबाई ये भुजा होगी, इस भुजा के बराबर लंबाई ये भुजा होगी। ठीक है, जैसे कि मान लीजिए कि ये x plus Y है, तो ये भी, इसका भी लंबाई हो जाएगा x plus Y. ठीक है, इसका लंबाई x है तो इसका भी लंबाई x होगा। क्लियर है, जो समझाना चाहते हैं वो समझ में आ रहा है कि नहीं। जैसे मान लीजिए कि ये मोबाइल है, तो ये एक आयत है, ये फिक्स है कि ये एक आयत है, देख लीजिए, क्योंकि इसका जो ये लंबाई है ना उतना ही लंबाई ये भी है, नीचे वाला भी। लेकिन ये जो, और देख लीजिए कि ये जो लंबाई है इसका जितना लंबाई है उतना ही लंबाई ये भी है। तो ये एक आयत है क्योंकि इसके आमने सामने की भुजा आपस में बराबर है, आमने सामने की भुजा आपस में बराबर है। तो आमने सामने की भुजा जब आपस में बराबर होती है तो वो आयत कहलाते हैं। अब आते हैं कि आयत की परिमिति, परिमाप, परिधि, यानी परिमिति ज्ञात करना है। तो ये फॉर्मूला होता है आयत का परिमिति टू इंटू टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई होता है, ठीक है, टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई। तो यहाँ पर लंबाई भी दे दिया है और चौड़ाई भी दिया है, आसन्न भुजाएं दिए हैं। तो अब इन दोनों को जोड़कर दो से गुना कर दीजिए। तो आइए टू इंटू लंबाई कितना है तो x square plus two x plus one, x square plus two x plus one plus में x square minus two x plus one, ये कर दिए क्वेश्चन में। तो ये देख लीजिए कि ये प्लस और माइनस ये कट गया, तो अंदर क्या बच गया टू, क्वेश्चन में क्या बच गया एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर, कितना एक्स स्क्वायर हो जाएगा तो दो गो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। प्लस वन और प्लस वन तो प्लस टू, क्लियर है। अब दो से गुना कर दीजिएगा तो चार एक्स स्क्वायर प्लस चार और चार कॉमन ले लिए ले लिए तो बच गया x square plus one. Clear समझ में आ गया, क्लियर समझ में आ गया। चलिए ये फार्मूला बहुत ही अच्छा फार्मूला है, इसको याद कर लीजिएगा, आयत की परिमाप बराबर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, आठ नंबर क्वेश्चन नंबर आठ है। क्वेश्चन नंबर आठ है कि किसी त्रिभुज की दो भुजाएं क्रमशः एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर है, यदि परिमिति x square plus y square plus z square हो तो त्रिभुज की तीसरी भुजा ज्ञात कीजिए, ठीक है। एक चीज हम बता रहे हैं कि जब इस तरह से क्वेश्चन आते हैं तो उसको निकालने के लिए जो चीज दिया रहता है उसी का फॉर्मूला लगा दीजिए, जो चीज दिया रहता है उसी का फॉर्मूला यूज कर लीजिए। तो इसमें क्या दिया हुआ है तो परिमिति दिया हुआ है, परिमिति दिया हुआ है, तो बस त्रिभुज का परिमिति का फॉर्मूला लगा दीजिए, आंसर प्राप्त कर लीजिए। तो देख लीजिए कि एक भुजा दिया हुआ है एक्स स्क्वायर, ठीक है, पहली भुजा दिया हुआ है एक्स स्क्वायर और दूसरी भुजा दिया हुआ है वाई स्क्वायर, दूसरी भुजा दिया हुआ है वाई स्क्वायर और तीसरी भुजा हमको निकालना है। चलिए त्रिभुज बनाकर समझा देते हैं, ए बी सी, ये भुजा मान लीजिए एक्स स्क्वायर है और ये भुजा मान लीजिए वाई स्क्वायर है। अब ये निकालना है, इसको मान लीजिए एच, एच बराबर हमको ज्ञात करना है, यानी एच बराबर एच बराबर ज्ञात ज्ञात करना है, ठीक है। तो जो फॉर्मूला, जो चीज दिया रहता है उसी का फॉर्मूला लगाइए, जो चीज दिया रहता है उसी का फॉर्मूला लगाइए। तो क्या चीज दिया हुआ है, तो आयत की परिमाप दिया हुआ है। तो आयत की परिमिति बराबर क्या होता है, आयत की परिमिति बराबर क्या होता है, परिमिति बराबर क्या होता है, ध्यान दीजिए, तीनों भुजाओं का योग, भुजाओं का भुजाओं का योग होता है, भुजाओं का योग होता है, ठीक है। तो भुजाओं का योग होता है, चलिए इसके आगे हम समझाते हैं। यहाँ पर जब भुजाओं का योग होता है तो यहाँ पर परिमिति कितना दिया हुआ है, परिमिति दिया हुआ है x square plus y square plus z square, और भुजाओं का योग, भुजाओं का योग मतलब एक्स स्क्वायर एक भुजा है और एक भुजा वाई स्क्वायर है, और तीसरी भुजा हम लोग मान लिए हैं एच, तो एच हमको निकालना है। तो अब देख लीजिए कि अब निकाल लीजिए इसी फार्मूला से, तो जो एक जैसा है उसको एक पास कर दीजिए, तो x square minus x square plus y square और माइनस वाई स्क्वायर, ये आ रहे हैं इधर तो उधर प्लस में है तो इधर आकर माइनस में हो रहे हैं, ठीक है ना। ये यहाँ पर प्लस जेड स्क्वायर है तो बराबर में एच एक जैसा नहीं है तो रहने दीजिए, तो ये ये कट गया प्लस माइनस, ये भी कट गया प्लस माइनस, तो एच बराबर कितना आ गया जेड स्क्वायर, तो एच क्या है तीसरी भुजा है, तो तीसरी भुजा बराबर कितना आ गया जेड स्क्वायर। क्लियर है, तीसरी भुजा बराबर जेड स्क्वायर, क्लियर है, समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। चलिए ये ये भी उसी तरह से बनाए हैं, तो क्या आ जाएगा आंसर, जेड स्क्वायर होगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा जेड स्क्वायर होगा, ठीक है, जेड स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब आ गए हैं बहुपद। बहुपद बहुपद क्या होता है इसको हम लोग समझ लेते हैं, इस अगले वीडियो में भी समझाएंगे, समझ लीजिए। यदि किसी व्यंजक में पदों की संख्या निश्चित हो, वो पद वो पदों की घात एक पूर्ण संख्या हो तो बहुपद कहलाता है। देख लीजिए कि यदि किसी व्यंजक में पदों की संख्या, जो भी पद है वो पदों की संख्या निश्चित होना चाहिए। कुछ भी पद है, जैसे यही मान लीजिए मान लीजिए ये कोई पद है, तो ये एक निश्चित पद है, इनका पद एक निश्चित है, ठीक है ना। और पदों की घात, घात ये होता है जो माथे पर होते हैं, ये घात एक पूर्ण संख्या होनी चाहिए। पूर्ण संख्या क्या होता है कि जीरो से लेकर अनंत तक की संख्या होनी चाहिए, ठीक है। तो देख लीजिए सबके दो है, ये भी पूर्ण संख्या में आते हैं, तो ये एक बहुपद ही है, ठीक है ना। बहुपद समझ में आ गया कि किसी भी व्यंजक में पदों की संख्या निश्चित होने हो और पदों का घात जो हो एक पूर्ण संख्या होना चाहिए। पूर्ण संख्या जीरो से लेकर अनंत तक, ठीक है ना। और यही इसका पावर यदि x के पावर माइनस वन आ जाता है तो ये बहुपद नहीं होगा, क्योंकि माइनस वन पूर्ण संख्या में नहीं आता है, ठीक है ना। क्लियर है, यहां तक आप लोग को समझ में आ गया। उम्मीद करता हूं कि ये चैप्टर आप लोग को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। यदि समझ में आ रहा है तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, और जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और क्लास कितना अच्छा लग रहा है ये आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे, ठीक है। चलिए तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोग से।